Mukesh Sahani के ऐलान से अब बिहार में फिर छिड़ेगा राजनीतिक बवाल। नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। अगले साल बिहार में विधानसभा चुनाव है, 2025 में बिहार विधानसभा चुनाव है और इसकी तैयारियां आज से ही शुरू हो गई है। अगर बात करें वीआईपी सुप्रीमो मुकेश सहनी की, तो मुकेश सहनी यूं तो Mahagathbandhan के साथ हैं, लेकिन उन्होंने जो ऐलान किया है 40 सीट वाले, उनके इस ऐलान के बाद अब Mahagathbandhan में खलबली मच गई है। तेजस्वी यादव अभी से ही इधर उधर भागम भाग में लगे हुए हैं। दरअसल बीते दिनों वीआईपी सुप्रीमो और बिहार के सन ऑफ मल्लाह कहे जाने वाले मुकेश सहनी ने ये ऐलान किया कि वो 40 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेंगे, उतारेंगे और चुनाव लड़ेंगे। अब इसके बाद तेजस्वी यादव हाई टेंशन में आ गए हैं। बिहार में उपचुनाव चल रहा है। इस उपचुनाव को अगले साल होने वाले बिहार विधानसभा चुनाव 2025 के सेमीफाइनल के तौर पर देखा जा रहा है। इसी के चलते सभी पार्टियां अपना पूरा जोर लगा रही हैं। तेजस्वी यादव ने Mahagathbandhan की ओर से मोर्चा संभाल रखा है। तेजस्वी इन दिनों बिहार के लिए झारखंड तक भागम भाग कर रहे हैं। इधर Mahagathbandhan के साथ ही वीआईपी सुप्रीमो मुकेश सहनी ने 2025 के विधानसभा चुनाव के लिए अपनी रणनीति बनानी शुरू कर दी है। अपनी पार्टी के छठे स्थापना दिवस पर उन्होंने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए 40 सीटों पर जीत का लक्ष्य रखा। माना जा रहा है कि इससे Mahagathbandhan में टेंशन होगी, क्योंकि अभी चुनाव के में वक्त है। ऐसे में पहले से ही मुकेश सहनी का इस तरह का बयान न तो राजद को रास आएगा और न ही कांग्रेस को पसंद आएगा। दरभंगा में आयोजित कार्यक्रम में मुकेश सहनी ने सोमवार को कहा कि वीआईपी ने सीमित संसाधनों में अच्छा प्रदर्शन किया है, पार्टी को सभी वर्गों का साथ मिल रहा है। उन्होंने कहा, हमने कम संसाधन में अच्छा प्रदर्शन किया है और आज हम उस जगह पहुंच गए हैं जहां समाज के सभी वर्गों का साथ मिल रहा है। इसलिए अब वीआईपी के 4 विधायक नहीं बल्कि 40 सीट दिलाकर 40 विधायकों को विधानसभा पहुंचाएंगे। पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए सहनी ने कहा कि कार्यकर्ताओं को की मेहनत से ही पार्टी आगे बढ़ रही है। उन्होंने कहा कि वीआईपी गरीबों, पिछड़ों, दलितों के अधिकारों के लिए संघर्ष करेगी। उन्होंने आगे ये कहा कि पार्टी अपने मकसद को लेकर लगातार संघर्ष कर रही है। ये तय है कि हम गरीबों, पिछड़ों और दलितों के अधिकार को लेकर ही हक मांगेंगे और आगे भी लड़ते रहेंगे। तो देखिए, मुकेश सहनी ने ऐलान किया कि वो 4 नहीं बल्कि 40 सीटों पर 2025 के बिहार विधानसभा में चुनाव लड़ेंगे और 40 अपने उम्मीदवारों को जिताएंगे और उन्हें विधानसभा पहुंचाएंगे। भले ही अभी भले ही अभी चुनाव में वक्त है, लेकिन इनके इस ऐलान के बाद, यानी मुकेश सहनी के इस ऐलान के बाद, एक तरफ तेजस्वी यादव के खेमे में खलबली है तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस के खेमे में दहशत का माहौल दिख रहा है। फिलहाल इस अपडेट में बस इतना ही। आप देखते रहे News4Nation.